शनि जयंती पर लगने जा रहा है सूर्य ग्रहण। 148 साल बाद बना अद्भुत संयोग। बस एक ये चीज जरूर खा लें, रातों रात चमक जाएगी किस्मत, सात पुश्तें भी करेंगी राज। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, ज्येष्ठ अमावस्या के दिन शनि जयंती मनाई जाती है। इस दिन शनि देव का जन्म हुआ था, इसलिए इस अमावस्या को शनि अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है। इस बार शनि जयंती ज्येष्ठ अमावस्या 10 जून को है। 10 जून को शनि जयंती के दिन ही सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। ऐसा अद्भुत संयोग पूरे 148 साल बाद बना है। यह सूर्य ग्रहण दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट पर शुरू होगा और शाम छह बजकर इकतालीस मिनट पर समाप्त होगा। ग्रहण शुरू होने से 12 घंटे पूर्व सूतक लग जाते हैं, लेकिन यह ग्रहण वैसे तो एक वलयाकार सूर्य ग्रहण होगा। इसमें सूरज एक आग के कंगन के समान दिखाई देगा, लेकिन भारत में यह सूर्य ग्रहण आंशिक रूप से मेघालय की तरफ दिखाई देगा। हमारे धर्मशास्त्रों के अनुसार आंशिक सूर्य ग्रहण के सूतक मान्य नहीं होते और ना ही इस दौरान कोई भी शुभ और मांगलिक कार्य बंद किए जाते हैं। इस दौरान मंदिर के पट भी बंद नहीं किए जाएंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप इस शुभ अवसर पर, इस अद्भुत संयोग पर खा लेते हैं तो इससे आपको शनि देव की कृपा प्राप्त होगी। शनि देव से संबंधित दोष दूर हो जाएंगे, साथ ही जीवन में खुशियां आएंगी, घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी और शनि देव की कृपा से बिगड़े कार्य भी बनने लगेंगे। हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी, जिससे आपके जीवन में धन की कोई कमी नहीं रहेगी। दोस्तों, शनि जयंती शनि देव को समर्पित होती है। शनि जयंती के दिन शनि देव का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। इस दिन शनि देव का सरसों के तेल से अभिषेक करने का विधान है। इस दिन पीपल पर मीठा जल चढ़ाने और पीपल के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाने से भी शनि देव की कृपा प्राप्त होती है। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक शनि देव को उड़द की दाल अति प्रिय है। उड़द की दाल का दान करने से शनि देव की कृपा प्राप्त होती है। इसी तरह शनि जयंती के दिन उड़द की दाल की खिचड़ी बनाकर उसका सेवन करने से शनि देव प्रसन्न होते हैं और शनि दोष से राहत मिलती है। उड़द की दाल की खिचड़ी का आज के दिन सेवन करने से ही शनि देव की कृपा से हर क्षेत्र में सफलता मिलती है।
शनिदेव प्रसन्न होते हैं और बिगड़े कार्य भी बनने लगते हैं। साथ ही इस दिन काले चने की सब्जी या फिर भुना हुआ काला चना खाना चाहिए। ऐसा करने से भी शनि दोष से राहत मिलती है और शनि देव की कृपा से बिगड़े कार्य बनने लगते हैं। आज के दिन चना और गुड़ का बजरंग बली को भोग लगाकर फिर इसका सेवन करना चाहिए। ऐसा करने से बजरंग बली की कृपा से धन संबंधी समस्याएं दूर होती हैं। साथ ही शनि देव भी प्रसन्न होकर अपने दोषों से छुटकारा देते हैं। शनिदेव के अशुभ प्रभाव भी शुभ प्रभाव में बदल जाते हैं। दोस्तों, इसलिए इस अद्भुत संयोग पर आप भी इन चीज़ों का सेवन करें और शनिदेव की कृपा प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। Please like, share and subscribe. Thanks for watching. Radhe Radhe.